आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे मावंडा मंडोली युद्ध की। ये माउंडा और मंडोली जो है ये नीमकाथाना के पास में है और यहाँ पे एक बहुत ही रक्त रंजित युद्ध हुआ था जिसके अंदर दोनों पक्षों को बहुत ज़बरदस्त हानि उठानी पड़ी थी। और ये युद्ध हुआ था 14 दिसंबर 1767 में और ये युद्ध भरतपुर और जयपुर की सेनाओं के मध्य लड़ा गया था। उस समय भरतपुर के अंदर जो राजा थे वो थे जवाहर सिंह जी और जयपुर के राजा थे माधो सिंह जी। तो इन दोनों के बीच के अंदर यहाँ पे ये युद्ध हुआ था और उसके अंदर बहुत ही जनहानि उठानी पड़ गई थी। दरअसल ये जो युद्ध हुआ उसके पीछे के दो तीन कारण थे। सबसे बड़ा कारण ये था कि जयपुर के अंदर जब ईश्वरी सिंह जी राजा थे, जो माधो सिंह जी के बड़े भाई थे, तो माधो सिंह जी के और ईश्वरी सिंह जी के बीच के अंदर विरासत को लेकर के यानी उत्तराधिकार को लेकर के लड़ाई चली। और चूंकि राजा बन गए थे ईश्वर सिंह जी, ईश्वरी सिंह जी, तो जो भरतपुर है उनका जो संबंध था वो जयपुर के राजघराने से था। तो उस वक्त जब माधो सिंह जी के और ईश्वरी सिंह जी के बीच के अंदर जो युद्ध हुए उत्तराधिकार को लेकर के, तो उसके अंदर सूरजमल जी ने ईश्वरी सिंह जी का साथ दिया। बगरू के अंदर जो युद्ध हुआ उसमें भी सूरजमल जी साथ थे। उसके बाद क्या हुआ कि ईश्वरी सिंह जी आत्महत्या कर लेते हैं और माधो सिंह जी राजा बन जाते हैं। अब जब आमने सामने जो लड़े थे उनसे जाहिर है कि इतने अच्छे संबंध नहीं बनेंगे। तो एक तो ये कारण था। दूसरा ये कारण था कि जो जवाहर सिंह जी थे वो काफ़ी सुदृढ़ हो चुके थे, उन्होंने सरदारों को अपने यहाँ सेना में भर्ती कर लिया। और दूसरा क्या हुआ कि उस समय एक यूरोपियन था, फ्रां, फ्रांसीसी था, उसका नाम यहाँ पे इतिहास के अंदर समरू के नाम से प्रसिद्ध है। वो नाम तो उसका दूसरा था लेकिन इतिहास के अंदर उसको समरू लिखा जाता है। तो वो समरू जो है वो बहुत ही एक कहें तो बहुत ही कामयाब सेनानायक था और उसकी रणनीति बहुत बढ़िया होती थी और उसको जवाहर सिंह जी ने रख लिया था और उसके अंदर एक उसने जो है एक तोपखाना बना लिया पूरा। और जो तोपखाने का जो इंचार्ज था वो था समरू, जो फ्रांसीसी था। और दूसरा तीसरा और हुआ कि जो माचड़ी के राव प्रताप सिंह जी थे वो माधो सिंह जी से रूठ करके वो भी जवाहर सिंह जी के पास आ गए। तो राव प्रताप सिंह जी जैसा एक और अच्छा और जानकार सेनापति उनके पास आ गया। तो इस तरह से जवाहर सिंह जी की जो सैनिक ताकत थी वो भी बढ़ गई और उनका दबदबा भी बढ़ गया। अब जाहिर है कि जब किसी की ताकत बढ़ती है तो वो अपने राज्य विस्तार करता है और राज्य विस्तार करे तो बिल्कुल जयपुर उनके नज़दीक था, दोनों की सीमाएं अड़ती थी। जबकि एक समय ऐसा था कि जो सूरजमल जी थे और बदन सिंह जी जिन्होंने यहाँ पे राज किया, तो बदन सिंह जी के टाइम से ही ये परंपरा चली आ रही थी कि वो दशहरा के दिन आते थे और जयपुर वालों को गिफ्ट वगैरह देते थे, अपने गढ़ की चाबियां रख देते थे कि हम तो आपके ठाकुर हैं, यानी हम हम आपके जागीरदार हैं, राजा तो आप ही हो।
तो ये सूरजमल जी तक ये वाकया चलता रहा। हालांकि सूरजमल जी का भी माधो सिंह जी से जो आमने सामने युद्ध हुआ था उसके बाद इतने बढ़िया संबंध नहीं रहे, लेकिन फिर भी सूरजमल जी बहुत सुलझे हुए व्यक्ति थे, उन्होंने परंपराएं निभाई। लेकिन जब जवाहर सिंह जी आए तो उन्होंने कहा भी मैं तो स्वतंत्र रहूंगा, मैं तुम्हारे अधीन क्यों रहूं। एक तो स्वतंत्र रहने की प्रवृत्ति, क्योंकि अब जब ताकतवर कोई आदमी हो जाता है तो वो किसी के अधीन क्यों रहे। तो जवाहर सिंह जी ने अपने आप को स्वतंत्र कर लिया और वो जो जो भी यहाँ पे जो नजराना वगैरह देने आते थे वो सारी चीज़ जो परंपराएं चली आ रही थी वो सारी की सारी बंद कर दी। एक और बड़ा कारण क्या था कि जवाहर सिंह जी के एक भाई थे नाहर सिंह जी, जो धौलपुर के ऊपर थे, तो उन भी उनके बीच में भी युद्ध हुआ आपस में, तो वो भाग करके अपने प्राण बचा करके जवाहर सिंह जी से जब हार गए तो वो प्राण बचा के जयपुर आ गए माधो सिंह जी के पास, और यहाँ आने के बाद उनका निधन भी हो गया था। और उनकी जो पत्नी थी वो बहुत ही खूबसूरत थी। तो जवाहर सिंह जी ने कहा कि भाई ये जो मेरी खूबसूरत भाभी है ये मुझे लौटाओ और उनकी धन संपत्ति है वो दो। माधो सिंह जी ने वो दी नहीं, नहीं दी तो वो भी एक बीच के अंदर मतलब विवाद का एक कारण था। तो दूसरा, जब जवाहर सिंह जी ताकतवर हो गए तो उन्होंने इनके जो राज्य के अंदर कामा आता था, कामा के ऊपर उन्होंने अधिकार कर लिया, जो जयपुर के अधीन था पहले कामा, तो वहां पे आके उन्होंने वो कब्जा कर लिया। तो इस तरह से दोनों के बीच में विवाद बढ़ गया और जवाहर सिंह जी भी मौका देख रहे थे कि किसी तरह से मैं जयपुर वालों से लड़ाई लड़ूं और उनका और जो है इनकी सीमा के ऊपर और मैं अपने राज्य का विस्तार इनकी तरफ कर लूं, कुछ और क्षेत्र में कब्जा लूं। तो वो भी मौके की तलाश में थे कि बहाना तलाश रहे थे कि किसी तरह से मैं लड़ाई लड़ूं। उसके बाद हुआ क्या कि जवाहर सिंह जी ने एक प्लानिंग की, क्योंकि उस टाइम ये राजस्थान के अंदर मराठों का बहुत आतंक था, उनकी सेनाएं जब मर्जी जिस राजा के पास आ जाती थी चौथ वसूलने के लिए। तो जवाहर सिंह जी ने प्लान बनाया कि हम सब राजा मिल करके इन मराठों का सामना करें और इनको राजस्थान में ना घुसने दें। तो उन्होंने जोधपुर के विजय सिंह जी से बात करी। तो महाराजा विजय सिंह जी थे जोधपुर के, उन्होंने और जवाहर सिंह जी ने दोनों ने यहाँ पर पुष्कर के अंदर मिलने का तय किया। अब पुष्कर में दोनों मिलने के लिए तय किया तो जवाहर सिंह जी अकेले आ सकते थे, लेकिन उनको तो बहाना चाहिए था जयपुर को किसी तरह नीचा दिखाने का। तो वो अपना पूरी सेना लेकर के, जिसमें उनके तोपखाने में सत्तर तोपें थी, समरू था और सारे के सारे अपने सेनापति और उनको करीब पूरी जो सेना होती है उनकी वो सेना सही थी, पुष्कर आ गए। और फिर जब जयपुर के अंदर से आए तो एक प्रोटोकॉल कहता है कि भाई पहले परमिशन लेके भाई मैं वहाँ जा रहा हूँ, मेरी सेना आगे जा रही है तो परमिशन चाहिए। तो उन्होंने वो परमिशन भी नहीं ली, क्योंकि वो तो जयपुर को चैलेंज करना चाह रहे थे, उनको नीचा दिखाना चाह रहे थे। खैर, यहाँ आने के बाद में पुष्कर के अंदर जब विजय सिंह जी जोधपुर के जो महाराजा थे वो और भरतपुर के जो महाराजा जवाहर सिंह जी थे, उन दोनों ने ये जो मराठाओं की जो आक्रमण थे उनके ऊपर डिस्कशन किया और कहा कि भाई हम साथ मिलकर के उनसे लड़ें। और दोनों आपस के अंदर संबंध सुधारने के लिए पगड़ी बदल करके दोनों भाई भी बने, ये जिन्हें पगड़ी बदल भाई कहते हैं।
उसके बाद विजय सिंह जी ने माधो सिंह जी जयपुर को भी संदेश भेजा कि भाई आप भी आओ और आप भी हमारे इस गुट में शामिल हो जाओ। तो उन्होंने कहा कि भाई आपने तो पगड़ी बदल ली, मैं तो बदलूंगा नहीं, क्योंकि ये कल तक तो मेरे अधीन था, एक मेरा जागीरदार सामंत था, अब मैं उसको बराबर में कैसे बिठा लूँ, पगड़ी बदलना दूध में तो बराबर में नहीं बिठाऊँ। और तनाव दोनों के बीच में था ही था। और उस समय माधो सिंह जी कुछ बीमार भी चल रहे थे और साथ ही उन्होंने ये चेतावनी भेज दी कि जवाहर सिंह जो तुम पहले तुम चले गए, अब आगे से जयपुर के अंदर से मत आना, और आओगे तो युद्ध होगा। जवाहर सिंह जी तो खुद चाह रहे थे कि युद्ध हो। अब वो उन्होंने अपनी सेना लेकर के वो जयपुर को चिढ़ाते हुए जयपुर के जो क्षेत्रों से निकलने लगे। तो था कि भाई रूट तो यही है, इधर से आएंगे। तो जयपुर के सामंतों ने मंत्रणा की कि भाई इनसे युद्ध किया जाए, अब इनसे कोई समझौता वार्ता नहीं की जाए, इनसे सीधा सीधा युद्ध किया जाए। तो बात आई कि पर्वतसर के पास रोक लिया जाए इनको। लेकिन तब भी धूला के जो ठाकुर थे दलेल सिंह जी, उन्होंने दलील दी कि भाई पर्वतसर के पास हम रोकेंगे तो वहां पर पहली बात तो जवाहर सिंह जी की सेना भी बहुत स्ट्रांग है, हम तो हम तो उसको भी जो है ना चैलेंज करना हमारे लिए कठिन है, और उसके बाद यदि वहां से राठौड़ों की उनको सहायता मिल गई तो उनको हरा पाना बिल्कुल असंभव होगा और हमें ही मात खानी पड़ेगी। तो बेटर ये है कि वहां पे उनको मत छेड़ो, उनको आगे बढ़ने दो। तो उनकी बात सबको समझ में आई कि भाई उनको आगे कहीं पहाड़ों में आकर के घेरा जाए। नीमकाथाना के पास जो पहाड़ है माउंडा और मंडोली, मैंने बताया कि यहाँ पे एक संकड़ा दर्रा है पहाड़ों के बीच में से, कि उस दर्रे के अंदर इनको रोका जाए। बात सबको समझ में आ गई। अब जवाहर सिंह जी अपनी सेना के साथ जयपुर राज्य के अंदर से बिगाड़ा करते हुए जो गांव रास्ते में आए उनको किसी को उनकी सेना ने लूट लिया, लोगों को मारते पीटते ये आए। आने के बाद में ये नीमकाथाना के पास मावंडा मंडोली पहुंच गए। मावंडा मंडोली के अंदर जो जयपुर की सेना थी, तो जयपुर की सेना में मतलब जिनके जितने भी सामंत थे उनमें जैसे नाथावत है, खंगारोत है, शेखावत है, राजावत, और बूंदी से भी बूंदी के जो राजकुमार है वो भी तीन हज़ार की सेना लेके आए। साथ में चूंकि माधो सिंह जी थे वो उदयपुर वालों के भानेज थे, यानी उनका ननियाल उदयपुर में था, तो उदयपुर से भी पाँच हज़ार सैनिकों की एक सेना उनकी सहायता के लिए आ गई। तो इन सब ने मिलकर के इधर जितने भी ये शेखावाटी के जो शेखावत थे ये अपने अपने छोटी छोटी सेनाएं लेकर के ये सारे के सारे पहुंच गए और इन्होंने मावंडा मंडोली के जो पहाड़ हैं वहां पर इन्होंने मोर्चाबंदी कर ली कि जैसे ही ये दर्रे के अंदर घुसेंगे, रास्ता संकड़ा है, लाइन से जब चलेंगे और उसके बाद इनके ऊपर हमला करेंगे। तो साहब जैसे ही जवाहर सिंह जी की सेना उस दर्रे से निकलने लगी, इन्होंने जयपुर की सेना ने उन पर आक्रमण कर दिया। अच्छा, जो मैं बता रहा हूँ ना कि जो प्रताप सिंह जी थे, राव प्रताप सिंह जी, जो उनके पास चले गए थे, जवाहर सिंह जी के पास। उन्होंने भी मौका देखा कि भाई अब दोनों के बीच में लड़ाई होगी तो क्यों नहीं मैं अपने भाइयों के साथ जाऊं। तो वो भी उधर से विद्रोह करके उनके खिलाफ हो गए और वो भी माधो सिंह जी से आके मिल गए, तो उनकी सेना भी साथ आ गई। ये जो जवाहर सिंह जी को इस युद्ध के अंदर सबसे जो बड़ा घाटा था वो था राव प्रताप सिंह जी, क्योंकि उन्हीं के आदमी थे और वो छोड़ करके अचानक उधर आ गए, तो जाहिर है कि कुछ गोपनीय सूचनाएं भी होती है। खैर, वहाँ पे इस घाटी के अंदर युद्ध हुआ और पहले तो जो समरू का तोपखाना है वो उन शेखावतों पर, राजावतों पर, यानी जो जयपुर की सेना है उस पर भारी पड़ा और इनके पैर उखड़वा दिए। लेकिन बाद में इन्होंने कहा कि ऐसे तो बात बनेगी नहीं, तोपखाने हमारे पास तो इतनी तोपें हैं नहीं, तो इन्होंने घोड़े दौड़ाए कि जितने लोग हम मर सकें उतने मरो, लेकिन इनके तोपों का मुंह बंद कर दो। तो जयपुर के सैनिक उन्हें दौड़ाए घोड़े और तोपे पे जाके कब्जा कर लिया और वही एक उनके लिए टर्निंग पॉइंट हुआ। वो आदमी तो बहुत मरे, मतलब इतने आदमी मरे उस टाइम कि शेखावाटी के तो लगभग ठिकानों के जो मुखिया थे वो लगभग मारे गए थे, यानी जयपुर के जितने सामंत थे मोस्टली सामंत इनके काम आ गए थे इस युद्ध के अंदर। क्या किताबों में लिखा है कि गांव मतलब ठिकानों के अंदर आठ दस साल के बच्चे बचे थे, बाकी बड़े बड़े सारे सलट गए थे, क्योंकि इस युद्ध के अंदर दोनों पक्षों की तरफ से करीब दस हजार आदमी मरे थे। लेकिन उन्होंने जाके तोपखाने पे कब्जा कर लिया। अब समरू पहले भी क्या है कि इधर शेखावाटी में और इस एरिया के अंदर दो दो हाथ कर चुका था, तो उसको पता था कि यहाँ के योद्धा किस टाइप के हैं। तो उन्होंने जवाहर सिंह जी को उसने सलाह दी कि अब लड़ने का फायदा नहीं, अब आप यहाँ से जान बचा करके अपने बच के निकल लो। तो जवाहर सिंह जी घायल भी थे, तो वो अपना निकल करके आगे बढ़ गए, मतलब अपने भरतपुर की तरफ चले गए। और इधर शेखावाटी के जो ये और इधर जयपुर की जो सेना थी, इन्होंने उनका जो तोपखाना था लूट लिया। इतिहास की किताबों में लिखा है कि शेखावाटी के जो ठिकाने हैं उनके अंदर ज़्यादातर जो तोपें हैं वो उसी युद्ध के अंदर ला ला करके रखी हुई है। हालांकि आप कहो कि भाई किसी ठिकाने में दिखा दे, तो मैं दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि मैं मुझे नहीं पता कि वो तोप पे क्या लिखा हुआ है, किसकी है। लेकिन किताबों के अंदर ये लिखा हुआ है कि शेखावाटी के ठिकानों में ज़्यादातर जो तोपें हैं वो उसी दिन जो भरतपुर के राजा थे जवाहर सिंह जी, उन्हीं की सेना की लूटी हुई तोपें उनके पास में है। तो इस तरह से ये युद्ध संपन्न हुआ। कुछ समय बाद उधर उनकी जवाहर सिंह जी के पक्ष में एक बीस हजार सैनिकों की सेना सरदारों की आ गई, लेकिन तब तक जो शेखावत थे वो लगभग अपने अपने घरों जा, घर जा चुके थे, तो युद्ध आगे हुआ नहीं। अब बात आती है कि ये जो युद्ध था उसमें दोनों पक्षों की जबरदस्त हानि और दोनों को कुछ भी नहीं मिला। न तो जवाहर सिंह जी को कुछ मिला कि भाई उन्होंने कोई जयपुर का राज्य दबा लिया हो, और जयपुर वालों को भी कुछ नहीं मिला, बल्कि चार दिन बाद तो इस युद्ध के चार दिन बाद माधो सिंह जी का निधन हो गया था, वो बीमार थे और बीमारी की वजह से उनका निधन हो गया। लेकिन इस युद्ध के अंदर सबसे जो टर्निंग पॉइंट हुआ वो ये हुआ कि जो राव प्रताप सिंह थे उन्होंने, जो माचेड़ी के शासक थे, और उन्होंने माचेड़ी से अलवर के अंदर एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर ली। हुआ ये कि माधो सिंह जी के निधन के बाद उनके जो पीछे उत्तराधिकारी बैठे वो भी बच्चे थे, तो यहाँ भी कुछ अव्यवस्थाएं फैल रही थी, पूरा प्रशासन सही ढंग से संभल नहीं रहा था। दूसरे उनके जो इतने संबंध थे वो भी लगभग उसके अंदर मारे गए थे। तो राव प्रताप सिंह जी जैसा सूझबूझ वाला और वीर आदमी वो तो मौके का फायदा उठाएगा, तो उन्होंने माचेड़ी के के अलावा अपना इधर ये बाला किला बनाया और अलवर और ये यहाँ पर उन्होंने कब्जा करके अपना एक अलग स्वतंत्र नरुका राज्य की स्थापना कर दी। तो ये मावंडा मंडोली का युद्ध था। इसके अंदर बहुत से लोग मरे, मरने वालों में बहुत से लोगों के नाम भी हैं, सबके नाम यहाँ वीडियो के अंदर नहीं लिए जा सकते। हमने इसके ऊपर एक आर्टिकल लिखा हुआ है, हमारी वेबसाइट है W W dot Gyandarpan dot com, तो उसके ऊपर हमने हमारे दो आर्टिकल थे हैं उसके अंदर, जो हमने एक तो शेखावाटी का राजनीतिक इतिहास है उस किताब से हमने लिए हुए हैं, और एक अलवर के संस्थापक थे राव प्रताप सिंह जी, उनके ऊपर एक पुस्तिका उसमें से हमने लिए हुए हैं। जयपुर के इतिहास में से भी हमने कुछ तथ्य लेकर के वो हमने दो दो आर्टिकल उसके ऊपर लिखे हुए हैं हमारी वेबसाइट के ऊपर। वहाँ पे जो वहाँ पे बलिदान हुए जो योद्धा, उनके बारे में भी आप जान सकते हैं, किन किन्होंने बड़े योद्धाओं ने वहाँ पे उस युद्ध के अंदर भाग लिया, उनके बारे के अंदर भी सारी डिटेल लिखी हुई है। और आज भी बामडा मंडोली के अंदर इन योद्धाओं के स्मारक बने हुए हैं। हमारी कोशिश रहेगी कि हम कभी मावंडा मंडोली जाएंगे और वो युद्ध क्षेत्र यानी जो बैटल फील्ड है वो भी हम दिखाएंगे, जहाँ पे दोनों सेनाएं जाट और राजपूत सेनाएं थी। जाट राजपूत नहीं कह सकते इनको, दरअसल ये दो राज्यों की सेनाएं थी, भरतपुर राज्य की और जयपुर राज्य की। वो अनायास ही वो उधर जाट जो राजा थे वो जाट थे और जयपुर वाले राजा राजपूत थे। तो लेकिन इन दोनों के बीच के अंदर भी दोनों को मिला कुछ नहीं, उल्टा एक तीसरा राज्य खड़ा हो गया। और इसके अंदर यह है कि राजपूत जो इतिहासकार है उन्होंने लिखा कि भाई चूंकि ये लूट के भी ले आए उनके सामान, और जवाहर सिंह जी यहाँ से युद्ध छोड़कर मैदान छोड़ के चले गए, तो ये कहते हैं कि भाई हमने विजय पा ली। लेकिन जाट इतिहासकार कहते हैं कि भाई वो तो एक रणनीति के तहत उन्होंने युद्ध का मैदान छोड़ा था, बाकी वो हारे नहीं थे। और जयपुर की सेना का उन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान किया था। वो हम भी मानते हैं कि नुकसान दोनों तरफ से हुआ था और इनके महत्वपूर्ण संबंध मारे गए थे। सबसे बड़ी जयपुर के लिए घाटा था, मतलब ये आर्थिक दृष्टि से भी इस युद्ध का नुकसान हुआ था, और और जो मानवता था तो उसका तो हिसाब किताब होना ही नहीं है कोई। तो इस तरह से ये मावंडा मंडोली का युद्ध था जो 14 दिसंबर 1767 के अंदर भरतपुर के राजा जवाहर सिंह जी और जयपुर के राजा माधो सिंह जी की सेनाओं के बीच में लड़ा गया था। माधो सिंह जी उस युद्ध के अंदर खुद शामिल नहीं हुए क्योंकि वो बीमार थे, और जवाहर सिंह जी खुद अपनी सेना के साथ थे। तो जुड़े रहे हमारे साथ, हम फिर इसी तरह की इतिहास की आपको निष्पक्ष तौर पर जानकारी देते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजपूताना।